तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर आ रही है भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड से, जिन्होंने प्लान किया है कि वो सेटअप करेंगे 12 मिलियन टन्स पर एनम की एक नई रिफाइनरी देश के अंदर। यहाँ पर पचास हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट होगा और करेंटली ये तीन लोकेशंस के अंदर जगह एक्सेस कर रहे हैं और उसका असेसमेंट चल रहा है कि कहाँ पर ये प्लांट बनाया जाएगा। ये जो स्टेट्स है वो है आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश और गुजरात। यहाँ पर प्रिलिमिनरी स्टेजेस पे बात भी चल रही है। अब देश के अंदर फ्यूल डिमांड ऑब्वियसली बढ़ रही है और आगे बढ़ती जाएगी जैसे जैसे देश आगे बढ़ेगा वैसे। और इसके लिए यहाँ पर रिफाइनिंग कैपेसिटी आगे उनको बढ़ाना है। करेंटली बीपीसीएल की तीन रिफाइनरीज है, मुंबई, कोची और बीना, जो मध्य प्रदेश में है वहां पे। और जो कैपेसिटी है वो है thirty six M M T P A की। और यहाँ पे उन्होंने डिसाइड किया कि 1.7 ट्रिलियन रुपीस का वो इन्वेस्टमेंट करेंगे अगले कुछ सालों के अंदर, जहाँ पर नई रिफाइनरीज भी इंक्लूडेड है। आप समझ सकते हो छत्तीस के एम की टोटल कैपेसिटी और बारह का नया प्लांट वो प्लान कर रहे हैं, तो उनकी टोटल कैपेसिटी के हिसाब से एक बड़ा अपग्रेड होगा। और देखते हैं कौन सा स्टेट जो होगा जहां पर ये रिफाइनरी बनाने के लिए मौका मिलेगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है हमारी लेह एयरपोर्ट से रिलेटेड। तो आप जानते हैं दोस्तों लेह एयरपोर्ट बनने के लिए काफी रेजिस्टेंस लोगों का हुआ था, लेकिन बनने के बाद में जो यहाँ के लोग हैं उनको देश भर से बहुत अच्छी connectivity milli. At the same time हमारे डिफेंस पर्पसेस के हिसाब से भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है लेह एयरबेस। और इसी को देखते हुए ये एक ऐसा एयरपोर्ट बनने वाला है जहां पर दो रनवेज बनाए जाएंगे, करंट रनवे के पैरेलल में भी एक रनवे बनेगा। तो यहाँ पर ये मेनली इंडियन एयरफोर्स को जो नीड्स है उसको केटर करते हुए बनाने के हिसाब से किया जाएगा। और ऑब्वियसली दोस्तों जो चाइना से बढ़ता हुआ थ्रेट है उसको काउंटर करने के लिए ये जरूरी है। यहाँ पर हेलीकॉप्टर्स, रफेल्स, मिग 29, सुखोई 30, अपाचेस सब कुछ जो है रेगुलरली फ्लाई करते हैं। तो नंबर ऑफ रनवेज जो होंगे एयर साइड में वो ज्यादा से ज्यादा होना जरूरी है। इसी को देखते हुए ये काम किया जाने वाला है। तो दोस्तों इसके साथ साथ ये चीज भी है कि ये पहला ऐसा एयरपोर्ट बनेगा हमारे देश के अंदर नॉर्दर्न एल्टीट्यूड के अंदर जहां पर दो रनवेज होंगे। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है चंडीगढ़ से रिलेटेड, जहां पर इस शहर के एडमिनिस्ट्रेशन ने डिसाइड किया है कि वो 165 किलोमीटर का एक वाटर पाइप डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क शहर में लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर बेसिकली कंप्लायंस हो रहा है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के कुछ ऑर्डर्स के हिसाब से, और जो जो पानी इस्तेमाल होता है चंडीगढ़ के अंदर उसको ट्रीट करके फिर सेकेंडरी पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करना, गार्डन्स हो गए, लॉन्स वगैरह हो गए, वैसे चीजों के लिए ये पाइपलाइन का नेटवर्क बिछाना जरूरी बन गया है। 2800 प्राइवेट हाउस होल्ड्स के अंदर से यहाँ पे ये पानी लिया जाएगा और इसकी वजह से तकरीबन जो है 1911 पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स को पानी मिल सकेगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है लैंड एक्विजिशन से रिलेटेड, जहां पर फाइनल स्टेजेस में हम पहुंच गए हैं कोयम्बतूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक्सपांशन के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर ऑब्वियसली एयरपोर्ट एक्सपांशन के लिए जमीन की जरूरत है, जिसका काम अभी लेने का कंप्लीट होने को ही आ गया है। जब ये चीज हो जाएगी तो आपको टेंडर्स बाहर आते हुए नजर आएंगे एयरपोर्ट टर्मिनल के कंस्ट्रक्शन के लिए। वैसे जो अभी डेटा है उसके हिसाब से 635.33 एकड़ जमीन एक्वायर करनी थी, जिसमें से सब कुछ एक्वायर हो गया है, सिर्फ 14 एकड़ जमीन बची है, तो काफी छोटा हिस्सा बचा है, वो भी जल्दी एक्वायर हो जाएगा। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, जहां पर नंबर ऑफ ई गेट जो एंट्री के लिए होते हैं वो सबसे ज्यादा बन गए हैं देश के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों 68 गेट्स लगाए गए हैं, जबकि पहले सिर्फ 24 गेट्स होते थे। अब ये नंबर बढ़ा कैसे है? क्योंकि highest number of e gates किए गए हैं डिजी यात्रा को इस्तेमाल करते हुए। तो बेसिकली जिन लोगों को डिजी यात्रा का नहीं पता, तो काइंड ऑफ आप आइडेंटिटी जो है डिजी यात्रा पे फेस वगैरह के थ्रू पहले ही रजिस्टर करते हो। जब आप जनरली एयरपोर्ट पे जाते हो तो मेन जो चेक इन एरिया होता है वहाँ पे एंटर करने के पहले आपको जो सिक्योरिटी गार्ड होते हैं वो सीआईएसएफ के जवान आईडी फोटो सब वेरीफाई करते हैं टिकट वगैरह। लेकिन डिजी यात्रा की वजह से जब आप टिकट बुक करते हो डिजी यात्रा से लिंक हो जाती है और सिर्फ आप जो है गेट के सामने जाके खड़े रहते हो, आपका शक्ल स्कैन होता है और आप अंदर घुस सकते हो। तो इसकी वजह से जो एयरपोर्ट के अंदर जाने के लिए 15-20 मिनट और भीड़ भाड़ के समय आधे घंटे से ज्यादा भी लग जाता है, वो लाइन स्किप हो जाती है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है टाटा कम्युनिकेशन से रिलेटेड, जिन्होंने कहा है कि उनको 5 ईयर ग्लोबल ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज का काम मिल गया है world athletics series of events के लिए और ये 2025 से काम होगा। तो वर्ल्ड एथलेटिक्स का जो ये एसोसिएशन है, इनके जब भी इवेंट्स होते हैं तो ऑब्वियसली वहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क्स की जरूरत पड़ती है और ये जो है अब टाटा ग्रुप प्रोवाइड करेगी। ये शुरू होगा चाइना से और फिर चाहे वो इंडोर काम हो आउटडोर काम हो सब करेगी। इसके बाद में सैन डिएगो, टोक्यो, सब जगह पे जो है टाटा ही जो है नेटवर्क कम्युनिकेशन प्रोवाइड करने का काम करने वाली है। अगली खबर दोस्तों आ रही है तेलुगु देशम पार्टी से रिलेटेड, जिन्होंने रिसेंटली आंध्र प्रदेश में सरकार बनाई है और इन्होंने एक बहुत मेजर अनाउंसमेंट किया है कि अमरावती ही फाइनल कैपिटल होगा आंध्र प्रदेश शहर के लिए। अब जो लोग अमरावती के बारे में नहीं जानते तो ये एक बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस प्लान सिटी थी जो आंध्र प्रदेश का नया कैपिटल बनने वाली थी। अब जब तेलंगाना डिवाइड हो गया था आंध्र प्रदेश से तो हैदराबाद तो तेलंगाना को मिल गया था, लेकिन आंध्र प्रदेश के पास में कोई भी अच्छा कैपिटल नहीं था, तो टुकड़े टुकड़े में दो तीन शहरों के अंदर टेढ़े मेढ़े काम किए जा रहे थे। तो जो गवर्नमेंट टीडीपी की थी कुछ सालों पहले, उन्होंने डिसाइड किया था एक प्लान सिटी बनेगी और उसके ऊपर इनफैक्ट काम भी शुरू हुआ था, काफी बिल्डिंग्स बन भी गई थी, लेजिस्लेटिव असेंबली वगैरह बनने का काम भी शुरू हो गया था। लेकिन फिर जब गवर्नमेंट चेंज हुई, जगनमोहन गवर्नमेंट आई थी, तो उन्होंने जो है एकदम फुल स्टॉप लगा दिया था आंध्र प्रदेश के ऊपर। तो ये जो बिल्डिंग का प्रोजेक्ट है वो ऐसे ही पड़ा हुआ था। अब ऑब्वियसली सेम गवर्नमेंट रिटर्न आई है जो कुछ साल पहले बाहर चली गई थी गवर्नमेंट के, तो इन्होंने डिसाइड किया है कि अमरावती को वो फिर से रिलॉन्च करेंगे, यहाँ पर जो है कैपिटल सिटी को फिर से बनाया जाएगा। और ये जरूरी भी है क्योंकि करेंटली जो ये स्टेट है इसके सारे एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक्स पूरे स्टेट के अंदर यहाँ वहाँ फैले हुए हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत जल्द ही लॉन्च होने वाले एक 500 बेड आयुर्वेद रन हॉस्पिटल से रिलेटेड। तो दोस्तों यहाँ पर बेसिकली एक एल्डरली हॉस्पिटल बन रहा है, जहाँ पर प्रोबेबिलिटी ये है कि अगले 100 दिन के अंदर इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर बेसिकली जो लोग लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट में होते हैं उनके हिसाब से ये हॉस्पिटल को डिजाइन किया गया है। बोटानिकल्स और इंटरनेशनल मार्केट्स में भी आयुर्वेद को प्रमोट करने के हिसाब से हॉस्पिटल बनाया गया है। अब देखते हैं कैसे ये लॉन्च होता है और कैसे इसका इफेक्ट रहेगा। अगली खबर दोस्तों और ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट से, जिन्होंने प्लान किया है कि जो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है या जो जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है, यहाँ पर वर्ल्ड क्लास एविएशन फैसिलिटीज वो डिजाइन करेंगे और एक मेजर ट्रांजिट हब इसे बनाएंगे एशिया पैसिफिक रीजन के लिए। यहाँ पे इंस्पिरेशन ड्रॉ की गई है जूरिक के द्वारा। जूरिक एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कार्गो एयरपोर्ट है पूरी दुनिया के लिए और सिमिलर चीज यहाँ पे यूपी में करने का डिसीजन लिया गया है। अब इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट वैसे काफी बड़ा कार्गो हब है ही, लेकिन जेवर जहां पर बहुत ज्यादा रनवेज होंगे, इनफैक्ट एशिया का वन ऑफ द बिगेस्ट एयरपोर्ट ये होने वाला है, यहाँ पर इस चीज को प्रमोट किया जाएगा। अगली खबर दोस्तों और ये वो है Indian hotels company limited IHCL से, जहाँ पर इन्होंने अनाउंस किया कि वो साइन किए हैं एक 150 की ताज होटल पंचकुला के अंदर हरियाणा में, जो कि ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट होगा। तो यहाँ पर पंचकुला के पास में ये होटल ताज बनाएगी और वैसे अभी यहाँ पे इनके छह होटल हरियाणा में बन रहे हैं, जहाँ पर ताज ब्रांड के साथ साथ विवांता, गेटवे, जिंजर ब्रांड्स सबके होटल ये बना रहे हैं। अगली खबर दोस्तों आ रही है लुधियाना से, जहाँ पर फिर से एयरपोर्ट रिलेटेड खबर है, जहाँ पर जो हलवारा में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है वो जुलाई के अंदर लोगों के लिए ओपन कर दिया जाएगा और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने ये कहा है। 47 करोड़ रुपीस का एक यहाँ पे मेजर ये एयरपोर्ट था। अब वैसे ये कोई ब्रांड न्यू एयरपोर्ट नहीं है, लुधियाना के अंदर आईएएफ का एक एयरफोर्स का बेस था। अब इसी को जो है मॉडिफाई करके, जैसे जैसे कई एयरपोर्ट चलते हैं, पुराना गोवा का एयरपोर्ट, पुणे एयरपोर्ट, वैसे पैसेंजर टर्मिनल और सिविल एविएशन के लिए जो नेसेसरी चीजें वो बनाकर इस एयरपोर्ट को लोगों के लिए लॉन्च किया जाने वाला है। वैसे 11 डेडलाइन इस एयरपोर्ट ने मिस कर चुकी है अपने लॉन्च के हिसाब से, लेकिन प्रॉबेबली जून में ये एयरपोर्ट लोगों के लिए खुल जाएगा। आज के आसपीटी सवाल के बारे में बात करें तो नकुल श्री कुमार पूछते हैं, isn't it bad that only few companies like Tata, Adani group and Ambani get all major construction in company which is bad for country's economy and competitiveness. पहली बात तो अंबानी जी की जो कंपनी है रिलायंस, वो कंस्ट्रक्शन में है ही नहीं। टाटा ग्रुप जो है, अडानी ग्रुप जो है, ये कंस्ट्रक्शन के अंदर है, लेकिन अडानी ग्रुप भी जो है वो डायरेक्ट infrastructure में कहीं पे बिड नहीं करता। हालाँकि अडानी ग्रुप कई बड़े काम करवा जरूर रहा है। For example Navi Mumbai international airport जो है वो अडानी ग्रुप लार्सन एंड ट्यूब्रो से बनवा रहा है, वो भी पूरा का पूरा एयरपोर्ट नहीं है, कुछ वहाँ के हिस्से जो है वो एल के बन रहे हैं मेजर वाले। टाटा एक कंपनी है जो Infra के अंदर बिडिंग करती है। अब दोस्तों एक बात समझो, अगर आप देश के जितने भी टॉप बड़े प्रोजेक्ट्स निकाल के देखोगे ना, तो यहाँ पे जो कंपनीज मेंशन की गई है एक्चुअल में वो है नहीं। यहाँ पे पता नहीं ये खबर कैसे आ रही है कि जो कुछ कंपनीज है उनको ये सारी बिडिंग मिल रही है, जबकि ऐसे दो कंपनीज Infra में डायरेक्टली इन्वॉल्व भी नहीं है। अब यहाँ पे अगर हम infrastructure के हिसाब से बात करें तो जो भी प्रोसेस होता है, मैं मल्टीपल टाइम Infranews में बोलता हूँ, बिडिंग हुई है, टेंडर्स अवार्ड हुए हैं, तो आपको कभी-कभी ऐसी कंपनीज का नाम भी सुनने को मिलता होगा जो आपने कभी सुना नहीं होगा बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए। और ये काइंड ऑफ हिडन कंपनीज होती है, जे कुमार, सिस्त्रा, ये कंपनी छोटी-छोटी है लेकिन थाउजेंड्स ऑफ करोड़ के प्रोजेक्ट उठाती है और काम से डिलीवर भी करती है, इनका वजह से उनके अंदर एक्सपर्टीज भी होती है। नवा योगा जैसी कंपनीज है, इरकॉन जैसी कंपनीज है, ये बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूट कर रहे हैं जो कि टाटा वगैरह भी इनको बिड के अंदर हरा नहीं पा रही है। और जितने भी बड़े प्रोजेक्ट्स है दोस्तों, कोई भी ऐसा नहीं कि चलो टाटा को दे देते हैं, अडानी को दे देते हैं, अंबानी को देते हैं, एक बिडिंग प्रोसेस होती है। और जब भी कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता है तो उसकी क्राइटेरिया भी होती है। अगर एक टनलिंग प्रोजेक्ट है जहाँ पर बहुत लंबी टनल बनानी है माउंटेन्स के अंदर से, तो ऐसी कंपनी जिसके पास में टनलिंग का एक्सपीरियंस हो, उनके पास में कोई ट्रैक रिकॉर्ड हो, एक बड़ा सा बजट हो बैंक के अंदर, कॉस्ट वगैरह जो है स्टार्टिंग में एब्जॉर्ब करने के लिए, उन्हीं कंपनीज को बिडिंग के अंदर लिया जाएगा, किसी भी कंपनी को उठाकर नहीं लिया जाएगा। और कहीं ना कहीं पे बड़ी कंपनीज जो है वो यहाँ पर जरूरी नहीं है हर प्रोजेक्ट में कॉम्पिटेटिव हो। टाटा को ही ले लीजिए, टाटा ग्रुप जो है मुंबई के अंदर मेट्रो लाइन 4 के कुछ बड़े लाइन्स बनाने का कॉन्ट्रैक्ट जीत चुकी थी, लेकिन बहुत ही ज्यादा घटिया काम करने की वजह से जो है टाटा ग्रुप से वो प्रोजेक्ट ले लिया गया जो बाद में जय कुमार को दिया गया, जो भी लाइन बना रही है। तो बड़ी कंपनी से भी गलतियां होती है। मुंबई मेट्रो लाइन 1 जो है वो रिलायंस ने बनाया था, लेकिन अंबानी मुकेश वाले ग्रुप ने नहीं, अनिल वाले ग्रुप ने, और वो बाद में एमएमआरडी को बिक भी गया क्योंकि वो लॉसेस में थे। तो ऐसे स्टेटमेंट्स करना जो है कहीं पे सही नहीं है विदाउट प्रॉपर नॉलेज। infrastructure के अंदर कॉम्पिटिटिवनेस बहुत है, बहुत बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्टर्स है जो ये चार पांच जो नाम यहाँ पे लिखे गए हैं उनमें से नहीं है, और अकॉर्डिंगली जो है पूरे मार्केट को देखने की, समझने की जरूरत है। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में आप जरूर पूछ सकते हो। आपको कोई न्यूज़ सबमिट करनी है तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। मिलेंगे अगले वीडियो में।